हेलो फ्रेंड्स, मैं doctor Ashar Khan, consultant interventional cardiologist, healthy heart clinic, Chhawani, Nagpur. और ये हमारा यूट्यूब चैनल है जिसमें हम हार्ट और हार्ट की बीमारी के बारे में डिस्कशन करते हैं और आप तक जानकारी देते हैं। यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करके नोटिफिकेशन ऑन करें। आज हम डिस्कस करेंगे health apps और smart watches के बारे में। आजकल हम देखते हैं कि मार्केट में से बहुत सारे वॉचेस आ गई है जो आपके हार्ट के बारे में जानकारी देती है, आपके हार्ट रेट के बारे में बताती है और कुछ वॉचेस है जो आपका ECG भी बताती है। क्योंकि ये काफ़ी सारे नॉर्मल लोग ये वॉचेस यूज़ करते हैं तो इसका जो जानकारी है उसका इंटरप्रेट बराबर से करना बहुत अहम है। कुछ वॉचेस है जो आपको नोटिफिकेशन भी देती है कि आपका हार्ट रेट एबनॉर्मल है, आपका हार्ट रेट स्लो हो रहा है या फास्ट हो रहा है। ऐसी स्थिति में आपको ये जान, जानना बहुत ज़रूरी है कि कौन सी चीज़ों पे आपको ध्यान देना है और कौन सी चीज़ें आपने इग्नोर करना है। सबसे पहले हम देखेंगे कि आपका फ़ोन और आपकी Smart Watch आपको हेल्दी रहने में कैसे हेल्प कर सकते हैं। जनरली आपके फ़ोन में कुछ पैरामीटर्स रहते हैं जो आपकी हेल्थ बताते हैं। फॉर एग्जांपल, आप दिन भर में कितना चल रहे हैं, आप कितना वर्कआउट कर रहे हैं, कितना समय बैठ रहे हैं, कितना समय खड़े रह रहे हैं। आपके लिए समझना बहुत ज़रूरी है कि ये जानकारी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। स्टडीज़ में पाया गया है कि जो लोग दिन में 7000 स्टेप्स कंप्लीट करते हैं उनका लाइफ स्पैन अच्छा रहता है और उन्हें heart disease होने की संभावनाएं कम होती है। तो यदि आपका फ़ोन आपको बता रहा है कि आपके दिन में चलने की जो रेंज है वो स्टेप्स बहुत कम आ रही है, तो आप उसको बढ़ा के अपनी हेल्थ को अच्छा कर सकते हैं। उसके अलावा कुछ सिंपल पैरामीटर्स है जो आपका फ़ोन आपको बता सकता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप अपने हाइट और वेट को एंट्री करेंगे आपके health app में तो आपको BMI नाम का एक पैरामीटर मिलेगा। BMI यानी Body Mass Index. तो BMI हमें बताता है कि आपकी बॉडी वेट बराबर है या नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, मेरा वेट अगर 80 किलोज है और मेरा हाइट 180 सेंटीमीटर्स है तो मेरा BMI रफली 24.9 तक के आएगा। तो BMI 18 से 25 हम हेल्दी मानते हैं, 18 से कम हम Underweight मानते हैं, 25 से 30 हम Overweight मानते हैं और 30 के ऊपर मोटापा कहा जाता है। तो ये सिंपल पैरामीटर्स है जो आप गाइड कर सकता है कि आपको वेट लूज करने की ज़रूरत है या नहीं है। नेक्स्ट हम आते हैं Smart Watch से हार्ट के संबंधित जानकारी कैसे ली जाए। आजकल हमारे पास एप्पल के smart watches है, सैमसंग के smart watches है, फिटबिट है, ऐसे बहुत से प्रोडक्ट अवेलेबल है जो काफ़ी फ्रिक्वेंटली यूज़ होते हैं। आपकी Smart Watch आपका हार्ट रेट बता सकती है। आपकी Smart Watch के पीछे ग्रीन या रेड लाइट होते हैं जो आपके हार्ट, हार्ट का ब्लड फ्लो जो हाथ में जा रहा है वो सेंस करते हैं और वो आपका पल्स रेट बता सकते हैं।
अगर आपको आपका smart watch high pulse rate notification देता है, मतलब आपका हृदय का स्पीड फास्ट हुआ है। यदि वो लो पल्स रेट नोटिफिकेशन देता है, इसका मतलब कि आपका हार्ट का स्पीड स्लो हो गया है। जब ऐसा नोटिफिकेशन आता है तो आपके लिए ये समझना ज़रूरी है कि ये नोटिफिकेशन की वैल्यू क्या है और इसका इंपॉर्टेंस क्या है। यदि आप एक्सरसाइज कर रहे हैं, दौड़ रहे हैं, भाग रहे हैं और आपका हाई हार्ट रेट हाई जा रहा है, तो ये नॉर्मल सी बात है, जाहिर सी बात है। बट यदि आप रेस्ट कर रहे हैं, आप सो रहे हैं या रिलैक्स स्टेट में आपकी वॉच आपको बता रही है कि आपका हार्ट रेट 180, 150, 120 तक के जा रहा है, तो ये थोड़ा चिंता का विषय हो सकता है और आपने आपके डॉक्टर से डिस्कस करना चाहिए। जब हम लो हार्ट रेट की बात करते हैं तो नींद में हम सबका हार्ट रेट लो होता है, एज लो एज 50, 45 भी जा सकता है। तो नींद में लो हार्ट रेट नोटिफिकेशन आने की चिंता इतनी नहीं होती है, बट जब आप अवेक है, बिना कोई मेडिकेशन के आपका हार्ट रेट बहुत लो चल रहा है, तो आपने आपके डॉक्टर से मिलना चाहिए। आजकल की कुछ नई smart watches में ECG का यंत्र भी आ गया है। ECG एक ऐसी चीज़ है जो आपके हार्ट का इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी बताता है। ECG से हमें कई मालूमात मिलती है और जनरली एक क्लिनिक में किया जाता है डॉक्टर के, जिसमें कई इलेक्ट्रोड्स आपके छाते पे और हाथ और पैर में लगाए जाते हैं और आपका पूरा हार्ट का इलेक्ट्रिकल रिकॉर्ड बनता है। जो ECG हम लोग क्लिनिक में करते हैं उसे ट्वेल्व लीड ECG कहते हैं और जो ECG हमें अपनी वॉच पे मिलता है वो सिंगल लीड ECG होता है। तो आपका जो वॉच से ECG निकलता है उससे आपको कुछ सीमित जानकारी मिल पाती है, बट ये जानकारी भी आपके लिए लाइफ सेविंग हो सकती है। तो आपका जो वॉच से ECG निकल रहा है, जो Smart Watch आपको दर्शा रहा है, उससे आपको क्या मालूम पड़ता है? इससे एक बहुत अहम बीमारी जिसे हम कहते हैं Atrial fibrillation समझ में आता है। Atrial fibrillation एक ऐसी बीमारी है जिसमें हृदय की रिदम यानी हार्ट की गति आगे पीछे हो जाती है और इरेगुलर हो जाती है। ये जनरली ओल्ड एज पॉपुलेशन बहुत कॉमन होता है और जैसे जैसे एज बढ़ती है इसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ती जाती है। Atrial fibrillation से हार्ट फेलियर होने का चांस होता है, पैरालिसिस का अटैक आने का चांस होता है और heart attack आने का भी चांस होता है। आपकी जो Smart Watch है उसमें Atrial fibrillation डिटेक्ट करने के यंत्र होते हैं। आप ECG के जरिए समझ सकते हैं कि आपको Atrial fibrillation है कि नहीं है। ये जो बीमारी है ये जनरली 50 के नीचे बहुत अनकॉमन होती है, बट ओल्ड एज में बहुत कॉमन होती है। तो यदि आपके जो ओल्ड एज relatives है, आपके पेरेंट्स है, उनके पास Smart Watch है, तो ये वॉच वो बीमारी को पकड़ सकती है। तो आपके Smart Watch से ECG लेने का एक तरीका होता है। जनरली आपके वॉच के एक पॉइंट पे आपको फिंगर रखनी पड़ती है और 30 सेकंड्स के लिए आपका वॉच आपकी बीट को एनालिसिस करता है। उसके पश्चात वो एक ECG देता है जो आपके फ़ोन पे दिख जाता है और वो ECG आप आपके डॉक्टर को भेज सकते हो। ये पर्टिकुलरली उन लोगों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है जिनको पहले से हार्ट की बीमारी है, जिनको पहले से ब्लड प्रेशर है, जिनका एज ज़्यादा है और वो अकेले रहते हैं, जिनके बच्चे उनसे दूर रहते हैं, केयर करने के लिए कोई नहीं है, तो ये सिंपल चीज़ से आप अपना ECG तुरंत रिकॉर्ड करके आपके बच्चों को भी भेज सकते हैं, आपके डॉक्टर से भी शेयर कर सकते हैं। ओल्ड एज लोगों में Atrial fibrillation डिटेक्ट होना बहुत अच्छी चीज़ होती है, क्योंकि ये बीमारी बहुत सारे अदर कॉम्प्लिकेशंस कर सकती है। Atrial fibrillation में हार्ट का रेट इरेगुलर हो जाता है और हार्ट के अंदर छोटे छोटे क्लॉट्स का निर्माण होता है। ये क्लॉट्स आगे जाके ब्रेन में, किडनी में या हार्ट में अटक सकते हैं और बहुत प्रॉब्लम कर सकते हैं। तो smart watches अगर आप यूज़ करते हैं और आपको ये अलर्ट आता है तो आपने तुरंत आपके डॉक्टर से मिलना चाहिए। तो ये नई टेक्नोलॉजी है जो आपको आपके हार्ट के बारे में और जानकारी देती है। इसे सही तरीके से समझना और इंटरप्रेट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे हर टेक्नोलॉजी के कुछ लिमिटेशन रहते हैं, आपके Smart Watch के भी कुछ लिमिटेशन रहते हैं। ये बात याद रखिए कि आपका smart watch heart attack detect नहीं कर सकता है, आपका Smart Watch स्ट्रोक या पैरालिसिस भी डिटेक्ट नहीं कर सकता है, आपका Smart Watch दूसरी कंडीशन जैसे कि बढ़ा हुआ कोलेस्ट्रॉल, दूसरे टाइप के रिदम डिफेक्ट्स भी डिटेक्ट नहीं कर सकता है। यदि आपकी तबीयत खराब है और Smart Watch नॉर्मल भी दिखा रही है, फिर भी आपने आपके डॉक्टर से मिलके डिस्कस करना चाहिए। यदि आपको इसके बारे में और कोई जानकारी चाहिए तो आप comment section में लिखिए, मैं उसका जवाब ज़रूर दूंगा। क्योंकि ये बहुत कॉमन अकरेंस है और नई नई टेक्नोलॉजी जैसे जैसे बढ़ रही है और लोग यूज़ कर रहे हैं, तो इसे मैक्सिमम लोगों तक पहुंचाइए। Thank you.